Hello friends, welcome to It's Computer. My name is Samrat Debnath और आप देख रहे हैं वेब डिजाइनिंग का HTML का एपिसोड नंबर 61। सो, इस एपिसोड में हम बात करने वाले हैं SEMANTIC एलिमेंट्स के बारे में। सो फ्रेंड्स, ये एक HTML का एलिमेंट है, पर इसके थ्रू कोई कोडिंग नहीं होती, ये एक टाइप ऑफ डेफिनेशन है एलिमेंट्स का। सो फ्रेंड्स, इस एपिसोड में हम देखेंगे दो टाइप के SEMANTIC एलिमेंट्स, एक है NON-SEMANTIC एलिमेंट्स और एक है SEMANTIC एलिमेंट्स। तो जैसे कि आप इस अभी इस पोर्शन में देख सकते हो, मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है this is a semantic element और यहाँ पे एक कोडिंग है और देख सकते हो यहाँ पे नीचे this is non semantic element जो कि है नीचे के पोर्शन में। तो सबसे पहले जान लेते हैं SEMANTIC एलिमेंट्स होते क्या है। तो फ्रेंड्स, SEMANTIC एलिमेंट्स उन एलिमेंट्स को कहा जाता है जिनको देखने के बाद आप डायरेक्टली अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये जो एलिमेंट है वो किस काम आने वाला है या फिर किस काम ये आया है। जैसे कि एग्जाम्पल के हिसाब से मैं आपको दिखाऊं, मैंने यहाँ पे SEMANTIC एलिमेंट्स में यहाँ पे दो एलिमेंट्स को लिया है, एक है फॉर्म और एक है टेबल। ठीक है, यहाँ पे ये टेबल इतना पोर्शन है और यहाँ पे है फॉर्म इतना पोर्शन। अब जैसे कि अगर कोई नूब हो या फिर मतलब जिसको टेक्निकल नॉलेज ना हो इस HTML की, मतलब HTML की नॉलेज ना हो, अगर उसको आप बोलोगे कि ये एक फॉर्म का एलिमेंट है तो वो एक आइडिया लगा पाएगा कि फॉर्म के एलिमेंट के अंदर फॉर्म का ही कोडिंग होगा। अगर आप फॉर्म के एलिमेंट के अंदर कोड करोगे तो एक फॉर्म क्रिएट होगा आपके वेब पेज में। तो सिंपली फॉर्म क्रिएट करना है तो हमें फॉर्म एलिमेंट का यूज़ करना है। तो ये एक सिंपल था। इसका मतलब क्या हुआ, SEMANTIC एलिमेंट का मतलब जो इस एलिमेंट का नाम है वही वो एलिमेंट वही काम करता है। मतलब काफ़ी इजी है इसको समझना, सेम एज इट इज़. जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो टेबल, तो जैसे कि आप कभी भी टेबल एलिमेंट का यूज़ करोगे तो उसके हेल्प से एक टेबल ही बनने वाला है वेब पेज में। तो हम टेबल एलिमेंट का यही यूज़ करते हैं, तो इसलिए इसको SEMANTIC एलिमेंट कहा जाता है कि कभी भी अगर आप एक एलिमेंट लिखोगे SEMANTIC एलिमेंट तो उसके नाम से ही पता चलता है कि ये एलिमेंट कौन सा काम करने वाला है। जैसे कि टेबल एलिमेंट है, फॉर्म एलिमेंट है और ऐसे ही तरह के और भी एलिमेंट्स हैं। जैसे कि जो अगला एपिसोड आने वाला है 62 वाला, उसमें हम देखेंगे आर्टिकल एलिमेंट वो कैसे काम करता है। सो ओवरऑल SEMANTIC एलिमेंट है, इनका मतलब सिर्फ इतना ही होता है कि आप ये फॉर्म देख के समझ जाओगे कि इसके अंदर हम फॉर्म ही क्रिएट करने का कोड लिखेंगे। और ये जो टेबल है, सिंपली टेबल लिखा गया है, इसका मतलब यही है कि इसके अंदर टेबल ही क्रिएट होने वाला है, तो इनको ही SEMANTIC एलिमेंट कहा जाता है। अब सेम इसका ऑपोजिट Non semantic element. Non semantic element को देख के हम अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि एक्चुअली में ये जो एलिमेंट है वो किस काम आने वाला है। जैसे कि मैंने अभी यहाँ पे दो एलिमेंट्स को लिया है, एक है ये डिव एलिमेंट और ये ये एक है स्पैन एलिमेंट, ठीक है। तो डिव एलिमेंट को अगर आप किसी नए बंदे को दिखाओगे जिसको HTML नहीं आता तो वो डायरेक्टली देख के समझ नहीं पाएगा कि डिव एलिमेंट का मतलब क्या है। अगर डिव एलिमेंट के अंदर मैं कुछ लिखूंगा तो उसको आइडिया नहीं होगा कि इसके अंदर क्या हो सकता है। हाँ, अगर उसको मैं टेबल एलिमेंट का पता हो कि टेबल एलिमेंट है तो वो समझ जाएगा कि हाँ टेबल एलिमेंट का मतलब ये है कि इसके अंदर टेबल क्रिएट हो सकता है। SEMANTIC एलिमेंट को समझना ईजी है और NON-SEMANTIC एलिमेंट को समझना थोड़ा मुश्किल है। इसके लिए आपको नॉलेज होनी चाहिए पर्टिकुलर HTML की। तो डिव एलिमेंट को देख के आप समझ नहीं पाओगे कि इसके अंदर क्या कोडिंग हो सकती है। और सेम एज इट इज़ जो स्पैम एलिमेंट है, इससे कुछ पता नहीं चला कि स्पैन मतलब क्या, ये पता नहीं चल रहा। तो ये जो है ये है NON-SEMANTIC एलिमेंट। तो ऑल ओवर यही था। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैंने आपको यही समझाना था कि सिंपली जो NON-SEMANTIC एलिमेंट्स है उनको हम देख के नहीं समझ सकते और जो SEMANTIC एलिमेंट्स है उनको हम डायरेक्टली देख के समझ सकते हैं कि वो क्या काम करने वाला है और जो NON-SEMANTIC एलिमेंट्स है वो क्या काम करने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हमने कोई कोडिंग तो किया नहीं, तो मुझे आपको यही समझाना था कि NON-SEMANTIC और SEMANTIC एलिमेंट्स का डिफरेंस क्या होता है। सो आई होप सो आपको ये वीडियो समझ में आ चुका होगा। अगर आपको वीडियो समझ में ना आया हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, मैं आपको डेफिनेटली रिप्लाई दूंगा। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में, एपिसोड नंबर 62 में। Thank you.